वीडियो देखने वाले सभी मेरे साथियों का स्वागत है आपके अपने YouTube platform BackBenchers पाठशाला पर। दोस्तों, हम अपने इस YouTube के प्लेटफॉर्म पर आपको पंजाब की जीके के साथ साथ डिफरेंट सब्जेक्ट्स कवर करवा रहे हैं। पंजाब की जीके को बहुत डीपली और बहुत गहराई से, बहुत अच्छे तरीके से समझ के पढ़ने की कोशिश की जा रही है ताकि कोई भी हमारा नंबर है एग्ज़ाम के अंदर वो मिस ना हो और आपको अच्छे से पंजाब के बारे में नॉलेज भी हो जाए। हमने पिछले लेक्चर में पंजाब की जियोग्राफी, सॉरी फिजियोग्राफी के बारे में पढ़ा था। फिजियोग्राफी को हमने पढ़ा था कि पंजाब का जो फिजियोग्राफिकल डिवीज़न कितना था, चार भाग थे, कौन से कौन से। शिवालिक हम पढ़ चुके हैं, कांडी हम पढ़ चुके हैं। आज हम पढ़ेंगे तीसरा Alluvial Plains के बारे में पढ़ेंगे। बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है मेरे दोस्तों, ध्यान रखिएगा। सबसे पहले आप लोग एक बात ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले हमने पढ़ा इधर की साइड में शिवालिक का इलाका और इसके वेस्ट में हमने पढ़ा, इसके वेस्ट में इधर की डायरेक्शन में ही हमने पढ़ा कांडी का इलाका और इसके इधर कांडी के वेस्ट में, कांडी के ही वेस्ट में कौन सा है दोस्तों, वही प्लेन्स। इसीलिए हमने कहा था कि जो कांडी का इलाका है it is the transitional zone between Shivalik and plains, यानी कि शिवालिक और प्लेन्स के बीच का इलाका कौन सा था, कांडी का इलाका था मेरे दोस्तों। इसीलिए अब हम पढ़ेंगे Alluvial Plains के बारे में। इनको दोस्तों दरियाई मिट्टी के मैदान भी बोला जाता है। रीजन बिहाइंड इज दिस कि जो ये वाले इलाके हैं ये दरियाओं की मिट्टी के द्वारा बनाए गए हैं। दरियाओं की मिट्टी यानी कि आप लोगों को पता है कि बहुत टाइम से जिन इलाकों में बाढ़ आती है, हड़ आते हैं, फ्लड आता है, वहाँ पे जो दरिया हैं, नदियाँ हैं, वो वहाँ मिट्टी लेके आती हैं और उस मिट्टी को हर बार रिन्यू करती रहती हैं, उसको एनरिच यानी कि फर्टाइल बनाती रहती हैं और उन्हीं इलाकों को बोला जाता है Alluvial Plains. सबसे पहले अगर मैं बात करूं जो ये Alluvial Plains हैं ये किसका हिस्सा है, ये पूछा जाता है। Alluvial Plains are the part of, किसका पार्ट है ये क्वेश्चन पूछा जाता है। ये है इंडो, इंडो मतलब इंडी, इंडस, इंडो गैंगेटिक प्लेन का मेरे दोस्तों, इंडो गैंगेटिक प्लेन गंगा नदी के द्वारा बनाए गए प्लेन्स का ही हिस्सा है Alluvial Plains, ठीक है। उसके बाद आपसे पूछा जाता है कि ठीक है, इंडो गैंगेटिक प्लेन होते हैं जो इंडस गैंगेटिक प्लेन होते हैं जो, इनको भी फर्दर कई भागों में डिवाइड किया जाता है। तो उन भागों में से एक भाग है दोस्तों Punjab Plains.
Punjab Plains. जो पंजाब का इलाका है दोस्तों, वो इंडो गैंगेटिक प्लेन के Punjab Plains का हिस्सा है मेरे दोस्तों। ये जो Punjab Plains है, ये लगभग निन्यानवे हजार दो सौ किलोमीटर स्क्वायर का एरिया कवर करता है। इतना मैदानी इलाका है Punjab Plains का। अब ये ध्यान रखिएगा, ये Punjab Plains सिर्फ पंजाब में ही नहीं फैला हुआ है, इस Punjab Plains फैला हुआ है पंजाब में, इसके साथ साथ हरियाणा में, और उसके साथ साथ आपको पता है एक यूनियन टेरिटरी, केंद्र शासित प्रदेश जिसका नाम है मेरे दोस्तों दिल्ली। ये इन तीन स्टेटों में मुख्यतः फैला हुआ है Punjab Plains दोस्तों। ये इलाके बड़े ही क्या होते हैं, उपजाऊ होते हैं दोस्तों, क्योंकि हर बार फ्लड के कारण इनकी मिट्टी क्या होती रहती है, उनके जो तत्व हैं, जो उनकी उपजाऊ क्षमता है वो बढ़ती रहती है मेरे दोस्तों। उसके बाद आप लोगों से पूछा जाएगा कि इस ये किधर है। आप लोगों को मैंने बताया था ये वेस्ट में है। किसके वेस्ट में है? शिवालिक के, शिवालिक के वेस्ट का ये इलाका है मेरे दोस्तों। अब उसके बाद आपसे पूछा जाता है बिल्कुल वही वाले क्वेश्चन कि ये कहाँ कहाँ पे फैला हुआ है, कैसे कैसे फैला हुआ है, इसकी हाइट कितनी है, ये सब कुछ। एक जो बात है, पंजाब का सबसे ज़्यादा एरिया Alluvial Plains कवर करते हैं। जैसे हमने शिवालिक पढ़ा था, वो लगभग 2.6 के लगभग एरिया कवर करता था। जो कंडी का क्षेत्र था दोस्तों, वो लगभग 8.5% का एरिया कवर करता था। और जो ये हमारा Alluvial Plains है, ये पंजाब का 70% एरिया कवर करते हैं दोस्तों। देखिए पंजाब का कितना बड़ा इलाका, कितना बड़ा इलाका Alluvial प्लेन का है। ये जानकारी है, छोटी-छोटी जानकारी है जिसमें से आपको क्वेश्चन पूछा जाता है। अब इसके बाद आप लोगों से क्या पूछा जाएगा, ध्यान से देखिएगा। हाइट के बारे में हम जिक्र कर लेते हैं। इनकी हाइट, इनकी हाइट है मेरे दोस्तों, जनरली इनकी हाइट होती है 170 मीटर से लेके 300 मीटर तक। परंतु एक बात देखी गई है कि जो Alluvial Plains के इलाके शिवालिक की साइड में पड़ते हैं, यानी कि शिवालिक की साइड में जब हम पढ़ते थे, इधर की साइड में पढ़ते हैं, और जो हमने जो डिस्ट्रिक्ट्स पढ़े थे शिवालिक के, उनकी साइड में, यानी कि शिवालिक, शिवालिक की, शिवालिक की साइड में इन मैदानों की ऊंचाई कितनी है? लगभग 270 से 300 मीटर मेरे दोस्तों, ठीक है। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा कि सेंट्रल Punjab में, केंद्र Punjab के मिड में, सेंट्रल Punjab में इन मैदानों की ऊंचाई कितनी है, ये आपसे पूछा जाएगा मेरे दोस्तों। देख लीजिए यहाँ पे बिल्कुल आपके सामने लिखा हुआ है लगभग 230 से 270 मीटर की हाइट होती है मेरे दोस्तों। जो बाकी का Punjab बच गया और वहां पे अगर Alluvial Plains हैं तो वहां की ऊंचाई मेरे दोस्तों लगभग 230 मीटर ही आपको मिलेगी। अब इसके अलावा आपसे क्या पूछा जाता है, हाइट पूछ ली, नाम पूछ लिया, इंडो गैंगेटिक प्लेन्स के बारे में पूछ लिया, लोकेशन पूछ ली मेरे दोस्तों। अब और क्या बचता है Alluvial Plains में? ध्यान रखिएगा मेरे दोस्तों, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि क्वेश्चन बहुत बार इनसे पूछा गया है। बहुत बार पूछने का कारण क्या है कि ये इतने इंपॉर्टेंट हैं कि जो Punjab की जो इकोनॉमी है वो बहुत ज़्यादा Alluvial Plains पे निर्भर करती है और इसीलिए Punjab को क्या बोला जाता है, Punjab को आपको लोगों को पता है कि Punjab में खेती बाड़ी का जो एरिया है वो बहुत ज़्यादा है और Punjab में फसलें भी बहुत ज़्यादा होती हैं। उसका रीज़न यही है कि Punjab के जो एरियाज़ हैं वो Alluvial Plains हैं। अब देखो नदियां हर बार आएंगी, वो अपने साथ फ्लड के साथ, पानी के साथ साथ मिट्टी भी लाएंगी। धीरे धीरे बहुत लंबे टाइम तक इन मिट्टियों ने ऐसे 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 लेयर बना ली, लेयर बना ली। अब यानी कि इनको बोलते हैं हम सेडिमेंट्स, कण। नदियों के द्वारा लाए गए कण कितनी डेप्थ तक जमा हुए हुए हैं, यानी कि Alluvial प्लेन मिट्टी के जो कण हैं वो कितनी गहराई तक फैले हुए हैं, इसके बारे में पक्का अंदाजा तो कोई नहीं है मेरे दोस्तों। बट हमने देखा है कि मैक्सिमम डेप्थ, मैक्सिमम डूंघाई किसकी, सेडिमेंट्स की। और कौन से वाले सेडिमेंट्स मेरे दोस्तों, Alluvial Plains के, वो पाई जाती है, वो देखी गई है अंबाला के अंदर मेरे दोस्तों। और अंबाला में कितनी, लगभग 8000 मीटर नीचे तक Alluvial प्लेन, एलुवियली, सॉरी, एलुवियल मिट्टी का जो प्रभाव है वो पाया गया है मेरे दोस्तों। उसके बाद आप लोगों से क्या पूछा जाएगा, डेप्थ के बाद और कुछ नहीं है, फसलों के बारे में पूछा जाएगा तो आप फसलों के बारे में आसान से बता सकते हैं कि कौन सी कौन सी फसलें कहां कहां पे होती हैं। इसके साथ आपसे पूछा जाता है दोस्तों कि जो Alluvial Plains है उनको फर्दर आगे के भागों में बांटा जाता है। वो आगे के भाग कौन से हैं मेरे दोस्तों, तीन भागों में मेनली हम डिवाइड करते हैं। आप लोग जानते हैं, एक है माझा, एक है माझा और एक है मेरे दोस्तों दोआबा और एक है मेरे दोस्तों मालवा। तीन भाग हैं मेरे दोस्तों। माझा माझा को बोलते हैं क्या? आप लोग देखिए, सबसे ऊपर जब हम नदी पढ़ते थे रावी नदी, और उसके नीचे पढ़ते थे ब्यास नदी, और ये ब्यास नदी ऐसे आके कहाँ पे मिल जाती थी? सतलुज नदी में मिल जाती थी मेरे दोस्तों। तो ये वाला जो इलाका है, यानी कि ये वाला जो इलाका है, ये वाला जो इलाका है मेरे दोस्तों, ये वाला जो पंजाब का इलाका है, ये आता है मेरे दोस्तों माझा का, यानी कि इसको एक नाम और दे देते हैं हम, क्या? रावी और ब्यास का, इसको दे देते हैं अपर बारी दोआब। ध्यान से देखिए दोस्तों, अपर बारी दोआब का मतलब क्या हो गया? अपर मतलब ऊपर, बारी बी से ब्यास, आर से रावी, दोआब यानी कि दो नदियों के बीच में। तो माझे का इलाका किस किस नदियों के बीच में आएगा दोस्तों? और दोआबा को क्या बोल देते हैं? दोआबा को बोल देते हैं बिष्ट दोआब। बिष्ट दोआब क्यों बोल देते हैं मेरे दोस्तों? क्योंकि ये इलाका जो है ब्यास और सतलुज नदी के बीच में है। अब तीसरा बच जाता है मालवा, जिसमें कि पंद्रह डिस्ट्रिक्ट्स आते हैं। इनके बारे में अब हम डिटेल से थोड़ा देख लेते हैं। सबसे पहला जो इलाका हमें पढ़ना है मेरे दोस्तों, वो इलाका है हमारा क्या? माझा। माझा के बारे में पढ़ें तो इसको हमने एक और नाम क्या बताया था? क्या बताया था? बारी, सॉरी अपर बारी दोआब, अपर बारी दोआब। ये इलाका किस किस नदी के बीच में बताया था? ब्यास। ये इलाका पड़ता है मेरे दोस्तों ब्यास और रावी के बीच में। इसके साथ साथ इसके साउथ में, यानी कि साउथ में एक नदी और पड़ जाती है, हमने आपको बताया था वो कौन सी थी? सतलुज। अब आपसे पूछा जाएगा कि ये माझा में कौन से कौन से डिस्ट्रिक्ट्स हैं, माझा में कौन से कौन से डिस्ट्रिक्ट्स हैं। बिल्कुल वही डिस्ट्रिक्ट दोस्तों जैसे हमने पीछे ट्रिक करी थी कि गुरु का अमृत पी के तर गया, पट्ठा गुरु का अमृत पी के तर गया, यानी कि पठानकोट, गुरदासपुर, अमृतसर, तरन तारन। ध्यान रखिएगा माझा के अंदर कितने डिस्ट्रिक्ट्स? चार। पहला पठानकोट और दूसरा गुरदासपुर, तीसरा अमृतसर, चौथा तरन तारन। ये दोस्तों वो वाला इलाका है पाकिस्तान की साइड वाला, यानी कि इंडिया के वेस्टर्न साइड में, सॉरी पंजाब की जो वेस्टर्न साइड में लगभग पड़ते हैं ये डिस्ट्रिक्ट्स जो हैं। आप लोगों को पता होगा ये पाकिस्तान के साथ बाउंड्री शेयर करते थे, हमने पढ़ा था ये पठानकोट, गुरदासपुर, अमृतसर, तरनतारन, फाजिलका, फिरोजपुर पढ़े थे हमने छह डिस्ट्रिक्ट्स। तो ये उन्हीं छह डिस्ट्रिक्टों में से चार डिस्ट्रिक्ट कहाँ पे आ जाते हैं? माझा में। नेक्स्ट जो हमें पढ़ना होता है वो होता है मेरे दोस्तों दुआबा का क्षेत्र, जिसको हम एक और नाम देते थे क्या? बिस्ट जालंधर Doab. बिस्ट जालंधर Doab का मतलब है दोस्तों कौन सी कौन सी नदियां? ब्यास और सतलुज के बीच का जो इलाका है मेरे दोस्तों। जब हम मैप में पढ़ते हैं, देखिए ऐसे मान लो ये रफली मैप है हमारा, ठीक है, और ये रफली मैप है मान लीजिए आप, ठीक है, ये रफली मैप मैंने बना दिया यहाँ पे, मान लीजिए ये मैप है। तो इस मैप में ये जो रावी है और ये जो ब्यास है, ये वाला ये ये वाला इलाका कौन सा था, ये वाला इलाका कौन सा था, ये वाला इलाका था दोस्तों माझे का इलाका। अब ये जो ये वाला इलाका बच जाता है किस किस के बीच का, ब्यास और सतलुज के बीच का जो ये इलाका बच जाता है, ये जो इलाका बच जाता है मेरे दोस्तों, ये आता है आपका दोआब क्षेत्र में, जिसको हम दोआबा भी बोल देते हैं। इसमें भी कितने डिस्ट्रिक्ट्स हैं मेरे दोस्तों? इसमें भी चार डिस्ट्रिक्ट्स हैं। चार डिस्ट्रिक्ट्स कैसे याद रखोगे? हो, जा, का, ना। हो, जा, काना। हो से दोस्तों होशियारपुर, जा से जालंधर और का से कपूरथला मेरे दोस्तों, और ना से आप लोगों को पता ही है नवा शहर, जिसको हम एसबीएस नगर का नाम भी देते हैं, नवा शहर, होजा काना। ये हैं दोस्तों चार और चार आठ हमने डिस्ट्रिक्ट्स पढ़ लिए हैं। उसके बाद जो तीसरा हमें पढ़ना था मेरे दोस्तों वो क्या था? तीसरा हमें पढ़ना था मालवा के क्षेत्र। मालवा के क्षेत्र, मालवा के कौन से क्षेत्र हैं मेरे दोस्तों? मालवा में कितने डिस्ट्रिक्ट्स हैं मेरे दोस्तों? पंद्रह, पंद्रह डिस्ट्रिक्ट्स हैं। यानी कि इन आठ डिस्ट्रिक्ट्स को छोड़ के बाकी के जो पंद्रह डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो कहाँ पे हैं? मालवा क्षेत्र में हैं। उसके बाद एक क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, हालांकि दोस्तों पूछना तो नहीं चाहिए उनको, बट पूछ लेते हैं क्योंकि ये यूनाइटेड पंजाब की बात है। एक दोआब होता है दोस्तों रचना दोआब। ये रचना दोआब क्या है? दोआब तो मतलब दो नदियां, रचना आर ए मतलब रावी और चना, यानी कि रावी और चनाब के बीच का इलाका। रावी और चनाब के बीच का इलाका क्या है? रचना दुआब। ठीक है, और एक और दुआब का नाम आपसे पूछा जाता है, कई बार उसको बोला जाता है चज या फिर छज दुआब, चज या फिर छज दुआब, या फिर कई बार आपको मिलेगा झे दुआब, झे दुआब। ये वो इलाका है मेरे दोस्तों जो चनाब और जेहलम के बीच में है, चनाब और जेहलम के बीच का इलाका दोस्तों, और इसी को बोलते हैं क्या? चज या फिर छज दुआब। दोस्तों ये सारी चीज़ें जो थी आप लोगों ने I hope समझ में आई होंगी, डिफरेंट डिफरेंट दुआब्स हैं। आप लोगों से एक बात और भी पूछी जा सकती है कि Alluvial Plains की हाइट किस साइड में ज़्यादा है। याद रखिएगा दोस्तों, जैसे जैसे हम पंजाब के ऊपर से ऊपर से नीचे आते रहते हैं, यानी कि शिवालिक की पहाड़ियों के साउथ में से इधर की साइड आते रहते हैं, तो स्लोप जो है वो क्या होता रहता है? कम होता रहता है, कम होता रहता है मेरे दोस्तों। क्या इसके बाद आपसे एक चीज और पूछी जाती है कि Alluvial Plains के बारे में, वो क्या है कि Alluvial Plains को और भागों में भी डिवाइड किया जाता है, किसके अनुसार वो हम आपको बताएंगे। वो है दोस्तों, एक आपको पढ़ना होता है बांगर और एक आपको पढ़ना होता है क्या, तराई का रीजन, और एक आपको पढ़ना होता है दोस्तों खादर का रीजन, ठीक है, और एक आपको पढ़ना होता है दोस्तों भाबर। ये चार इलाके और आपको पढ़ने होते हैं मेरे दोस्तों, जिनमें से क्वेश्चन बहुत दफ़ा पूछा जाता है। इनको हम Alluvial Plains में ही पढ़ते हैं, ठीक है। एक बात आपको ध्यान से समझ लेनी चाहिए कि जो दुआबा का इलाका है वो बहुत फर्टाइल है मेरे दोस्तों, बहुत ज़्यादा वहाँ पे फसल मिलती है, फसल पैदा की जा सकती है। रीज़न क्या है? रीज़न वो जो इलाका है वो ब्यास और सतलुज नदी के द्वारा बनाया गया है और वो पूरी तरीके से वो नदियाँ पंजाब में उनका काफ़ी, देखो ब्यास तो पूरी तरीके से इंडिया के अंदर ही, पंजाब के अंदर ही बहते बहते सतलुज में मिल जाती है और सतलुज के द्वारा बनाया गया इलाका, ब्यास और सतलुज के द्वारा बनाया गया इलाका दुआबा का क्षेत्र, यानी कि मैं कह सकता हूँ बिस्ट जलंधर दुआब बहुत उपजाऊ है, बहुत अच्छी मिट्टी वहाँ पे पाई जाती है। एग्रीकल्चर के पर्पज़ से भी वो अच्छी फर्टाइल मिट्टी वहाँ पे पाई जाती है। सो I hope आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में कहाँ भाबर, खादर, तराई और बांगर के साथ, और पढ़ते हैं इनको डिटेल में कि ये सब कुछ क्या है, और करते हैं हम पंजाब की जियोग्राफी का दी एंड। सो तब तक के लिए शुक्रिया, thank you, जय हिंद।